तो इन question को करने की है एक sort trick क्या है sort trick आपको बस इतना सा याद रचना है कि integration का जो final answer है वो x का function into y का function into z का function करके कुछ आएगा हलो everyone welcome to the channel आज मैं आपके सामें लेके आया हूं तब question में work के से calculate करें है उसकी एक sort trick जैसे कि आपके सामने question आता है कि किसी particle पर फोर्स लग रहा है और वह फोर्स जो एक constant नहीं है variable है तो इसकी वज़े से अगर आपको कोई बोले है कि यह फोर्स लगा कि किसी इस particle को में 0,0 से 2,3 तक लेके गया बताओ कितना mechanical वर्क देन हुआ तो वर्क देन निकालने के लिए simple सा formula लगाते है f dot ds टीक है यहाँ पर f की value डाल दो 2 x i cap 3y j cap लें ds को निखते है dx i cap and dy j cap जितना होता है i cap, j cap के term उतना open कर देते हैं यहाँ फिर दो term से 2 को open कर देते हैं and simple i वाले आपस में multiply हो जाती है जे वाले time आपस में multiply हो जाती है इस तरी के से equation हमारे सामने बन जाती है और limit लग जाती है x के limit 0 to 2 and y के limit 0 to 3 यह फिर जो भी question में आपके given होती है आप आसानी से इस question को solve कर लेते हैं यह अब इसके पास x का integration x के respect में है y का integration y के respect में यह आप आसानी से कर लेते हैं बट अगर आपके सामने question कुछ इस चरीके का आ जाए f is equals to y i cap plus xz cap x direction में लगने वाला force y पे depend कर रहा है y direction में लगने वाला force x पे depend कर रहा है और इस particle को 0,0 से 2,3 पे लेके गए हम लोग इस case में burden केतना होगा फिर से आप क्या करोगे वही f dot ds integration f dot ds ds को लिखोगे dxi cap dyj cap formula लगा होगे i वाली terms आप से multiply करोगे आप से multiply करोगे तो आपके सामने कुछ a equation आएगी w equals to y dx plus x dy सवाल यह आता है कि इस integration को सोल नहीं किया जा सकता directly ठीक है जब तक आपके पास y और x में कोई relation ना हो तब तक इसको हम सोल नहीं कर सकते है इस तरीके का आगया x और y को और 0 से 1,1,1 यहां पर ले जाया जा रहा है यहां पर इसको ले जाया जा रहा है तो बटा होगी कितना होगा इस तरह यह प्यक्रिशन आप डरेक्टी नहीं करकते जब एक से जादा variable आ जाए जब एक से जादा variable आ जाए फिर से यह question तो इन question को करने की है एक sort track क्या है आपको बस इतना सा याद रखना है कि integration का जो final answer है वो x का function into y का function into z का function करके कुछ आएगा अब यह x का function y का function और z का function कैसे निकालेंगे देखो x का function निकालने के लिए आपको क्या करना है कि जो j-cap और k-cap जो भी term से उसके अंदर आपको एक्स की common term क्या है वो देखनी है या फिर कुंस्टेंट भी common आ रहा है तो वो भी देखना है ठीक है इसी तरीके से fy निकालने के लिए आपको क्या करना है y मतलब j-cap तो j-cap को छोड़ो i-cap और k-cap इसके अंदर y की common term देखो y की common term देखो व लो जैड की इससे आपका काम हो जाएगा तो डारेक्ट लिए आप आंसर लिख सकते हो जैसे कि इस क्वेश्चन में ट्रिक अप्लाई करके देखते हैं सबसे पहले इसका आंसर देखो integration करने के बाद उसके लिमिट लगानी है बड़ इसका आंसर आने वाला है आपका अब यह अब यह अहएक निकालने के लिए आपकर क्या देखना है आई केप को छोड़ना है जी और क्यामें डेखने है जी हो एकशी और फाइफ है ना भी एकसी पालगार फाइफ एकक्सी पालगा टाम देखो निखुर और बिल्दा कोंस्टेंट कोमंन तो यूब निखा यक्शन स्क्राइब कोई स्क्राइब ओर कोई कोमंन नहीं आ रहा व्यागा की उसी तरीके से एफट से चाल लो आपको लिए करना है किया कि एक करूप को छोड़ना आई और जे में आपको कॉमन टम देखनी किसी कि सब्सक्राइब कंस्टेंट नहीं आरा मतलब आंतर आजाएगा इतना आजाएगा देखो वन की पावर फाइप वन टू क्यूब एट यह नाइए इसी तरीके से बागी को कर लेते हैं यह देखो इस क्वेशन में आप डब्लू डारेक्ट लिख सकते हो ठीक है डारेक्ट लिखना बता रहा हूं टाइम वेस नहीं करते हैं अब यह देखेंगा गया है अब लिमिट लगा दो जो इसके पीछे वाला गुश्चन अब इसके अंदर तो यहांते देखो एक्स स्क्वेर है इतना है एक्स स्क्वेर है अब आपको क्या करना है जो भी लगानी है अप लिमिट लगा दो इसी तरीके से यहां एक्स निकालना तो आई आई वालि टर्म के पास चले जाओ या यहां कि यहां पर आप डारेक्ट लिख सकते हो गवदन को एक इंटु वाइड है फिर जो भी आपको लिमेट गीवन है 0,0 से 2,3 अपने पूट कर दिया तो आंतरा जाएगा आपका 2 इंटु 3 6-0 हैने कि 6-0 तो इस तरीके से हम एसे क्वेशन को भी चुटकी बजाते हुए सोल कर सकते हैं आई होप आपको पसंद आई होगी मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में तब तक आप पढ़ते रही है और पता दे रही है थैंक्यू वेरी मच्च